हेलो फ्रेंज, वेलकम बैग, आज मैं आपको मल्टी बैगर पिक करने का तरीका बताऊंगा, कि किस तरीके से हम किसी भी मल्टी बैगर स्टॉक को पिक कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट में अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं, इसके लिए मैंने दो स्टॉक का एक्जामपल लि है टेकनिकल समझते हैं बिजनस को सही से समझते हैं तो आप स्टॉक मार्केट में खूब सारा पैसा बना सकते हैं पहला स्टॉक है सेंको गोल्ड अब इस स्टॉक के चार्ट को देखेंगे लेकिन उसके पहले मैं आपको एक ची दिखा दूँ कि अगर आप मुझे लागतार दखते हो मेरे वीडियो को देखते हो तो मैंने इस स्टॉक को पांच महीने पहले डिसकस किया था ये थी वो मेरी वीडियो जहां पे मैंने इस स्टॉक को बताया था कि मैं इस स्टॉक को क्यों बाई कर रहा हूं मेरा टार्गिट क्या है सारे चीजे मैंने इस वीडियो में explain किया था, तो अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है, तो आप जा कर देख ले ना, आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा, जब मैंने इस stock को discuss किया था, जो मेरी buying थी, वो कितने किती, मैं एक बार आपको दिखा दूँ, जो मेरी buying थी, इस stock को आप देख सकते हैं, 878 के उपर यह था, मैंने buy किया था, सारा चीज मैंने यहां explain किया था, आज के date में अगर देखें, तो 880 का stock इस समय, पांच महिना में कितने के उपर हैं, 400 के आज पास पहुँच चुका है, ओके, ठीक है, अब यहां पर यह समझने की कोसिज करते हैं, कि यहां पर कौन सा pattern form हो रहा है, बार-बार pattern, pattern मैं इसलिए बोलता हूँ, कि market में आपको help करेगा आपका knowledge, आपकी skill, तो please अपनी skill को start करना है, अब मैं कैसे काम करता हूँ, इस सीज को मैं आपको करता हूँ, कि मैं जब भी किसी stock को buy करता हूँ, तो मैं क्या किसी के video देखूंगा क्या, कि कोई क्या बोल रहा है, बड़े-बड़े जो analyst मैठे हैं, क्या बोल रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं, क्यूंकि पैसा मेरा है, तो मैंनत कौन करेगा, मेरे बदले कोई analyst आकर मैनत नहीं करेगा, तो simple मेरे पास है काम करने का जो तरीका है, यह है trading view, यहाँ पे मेरे पास होते हैं multiple watch list, जैसे मैंने किया open list, तो यहाँ पे यह सारे list आगए हैं, जिसमें है nifty के 500, यह nifty 1000, nifty 100, nifty 200, nifty small 250, nifty small के 400, इन सारे stock को मैं एके करके, जितने भी watch list है, एके करके देखता हूँ, इससे फाइदा यह होता है, कि मुझे पता चलता है कि कौन सा stock buying opportunity दे रहा है, कौन सा stock opportunity देने वाला है, कहां पे entry बनती है, कहां से stock गिरेगा, कहां से stock उपर जाएगा, यह सारे चीजे, सीसे की तरह मीचे दिखाई देने लगती है, बार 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 एक ही चीज़ को आप देखोगे न, तो और भी ज्यादा clarity आती है, इसके अलावा इसमें से जो भी stock मुझे अच्छा लगता है, chart pattern जिसका समझ में आता है, मैं जो technical का समझने का तरीका है और चेंज हो जाएगा, अब वापस से आते हैं Sanko Gold के उपर, और यहाँ पर समझने की खोशीज करते हैं, किसे stock में क्या हो रहा है तो अगर आप देखोगे, तो यह जो stock है एक बड़े rally में है, यहाँ पर जिस तरीके का pattern form हो रहा है उसको बोलते हैं, resistance becomes support resistance becomes support का मतलब है, कि जब भी resistance support बन जाता है, इसका मतलब यह है कि market में एक बड़ी देजी है यहाँ पर हमें कैसे देखना है तो मैं आपको दिखातू, जैसे यह एक resistance है तो अगर आप देखोगे, तो यहाँ पे यह जो resistance था, यहाँ से stock ने क्या किया, दियान से देखना यहाँ से यह breakout हुआ वापस से यह जो है यहाँ पे support लिया, फिर से यह उपर गया अब जो previous resistance था, उसको अगर देखेंगे, यह बार stock जो resistance था, वहाँ पे support ले रहा है, तो जब भी इस तरीके का pattern from होता है, तो उसका मतलब यह होता है, कि बजार में बड़ी तेजी आने वाली है, तो ऐसे situation में, जो चार्ट को समझते हैं, या तो अपनी position को hold रखते हैं, या फिर और add करते हैं अगला stock है, snowman logistic, snowman logistic इसको भी एक बार देख रहते हैं, तो यह है snowman logistic, यहाँ पे अगर आप देखोगे, तो यहाँ पे again एक pattern बन रहा है, उसको क्या बोलते हैं, अगर आप देखोगे, तो यह और यह भूरा यहाँ से inverted head and solder, यह है inverted head and solder, अगर आप मेरी वीडियो को देखते हैं, तो आपको पता होगा कि मुझे bottom में buy करना जाला पसंद है again, अगर मैं बात करूँ snowman logistic की snowman logistic, अगर आप search करेंगे, यूटूब पे तो यहाँ पे, एक साल पहले मैंने एक वीडियो डाला था, उस समय years of stock था, कितने पे था, 44 रूबीज के था, एक साल पहले और एक साल में years of stock है, अभी कितने पे है, लगबग डबल हो चुगा है तो यहाँ पे, अगर हम बात करें, 44 रूबीज की, तो यहाँ पे मेरी कहू भाई थी, अब यहाँ पे मैंने भाई किया है तो जो मेरे डिविलर्ड वीवर्स हैं वो असानी से बता देंगे कि यहीं पे मैंने क्यों भाई किया है, यहाँ पे falling ways बना है, यहाँ पे multiple bullet chart pattern का confirmation है, यहाँ पे W pattern है, बहुत सारा यहाँ पे conviction है, और उसके साथ-साथ अगर business बहतरीन है, तो definitely conviction जो ज़्यादा high हो जाता है तो अगर हम बात करें इसके long term target की, तो सबसे पहले हम आएंगे lifetime high पे जो है कितना का, 134 का क्योंकि यह पूरा का पूरा rounding bottom है जो कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है एक भार जब rounding bottom complete हो जाता है तो इसका अलग से target निकल के आएगा यह जितने भी target की मैं बात कर रहा है यह सब technical target है stop, इससे और भी काफी उपर जा सकता यह 246 का निकल के आ रहा है आपको सुनना हर किसी की है लेकिन अगर invest की बारी आती है पैसे को कहीं पे लगाने की बारी आती है तो proper knowledge आपको लेना है चीजों को समझना है आपको क्या-क्या सीखना है technical, fundamental, psychology इन सारे चीजों को आप सीखेंगे तो definitely a profitable बनेंगे Thank you so much